आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Question में दे रखा है कि the angle between the pair of tangent हमें फाइंड आउट करना है, जो कि ड्रॉ किया गया है टू कॉमा फोर से to the circle x square plus y square equal to four पे, ठीक है। तो इसको अपन डायग्राम से समझते हैं। तो ये हमारा अगर कोऑर्डिनेट एक्सिस है, ठीक है, और इसमें x square plus y square equal to four हमारा एक circle है, तो ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। अब जो circle है उसका तो सेंटर हमें मालूम है जीरो कॉमा जीरो, यानी कि ओरिजिन है हमारा, ठीक है। और जो रेडियस है हमारा इस circle का, अपन अगर स्टैंडर्ड circle से कंपेयर करें तो x square plus y square equal to r square होता है, तो रेडियस हमारा टू है, यानी कि यहाँ पे ये कोऑर्डिनेट है टू कॉमा जीरो और ये कोऑर्डिनेट है हमारा जीरो कॉमा टू, ठीक है। तो हमें टू कॉमा फोर से टेंजेंट खींचना है, तो टू कॉमा फोर यानी कि हमारा यहाँ पे, ठीक है, टू कॉमा फोर, ओके। अब इससे अपन यहाँ पे टेंजेंट खींचते हैं circle पे, ओके। तो ये हमने टेंजेंट खींचा, ओके। अब देखो हमें चाहिए angle between pair of tangent, यानी कि इस टेंजेंट और इस टेंजेंट के बीच जो एंगल बनेगा उसकी वैल्यू हमें चाहिए। तो अपन क्या करते हैं, इससे इस पॉइंट से अगर मैं इसको P बोल दूं तो P से अपन इस सेंटर को जो कि जीरो कॉमा जीरो है उसको मैं यहाँ पे मिलाता हूँ, ठीक है। तो ये एंगल तो मेरा क्या हो जाएगा, अगर ये मेरा अल्फा है तो ये भी मेरा अल्फा हो जाएगा, ठीक है। ये अपन जानते हैं बाय प्रॉपर्टी ऑफ यहाँ पे circle से कि ये दोनों हमारा बाइसेक्ट करता है जब सेंटर से मैं इसको मैच कराऊंगा। अब देखो ये तो हमारा क्या हो जाएगा, इस circle पे अगर ये मेरा टेंजेंट है, ठीक है, तो ये हमारा 90 डिग्री बनेगा, ये तो हमें पता है, ठीक है। और अगर मैं इसको इससे मैच कराऊं यहाँ पे, ठीक है, तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा 90 डिग्री। अब देखो मैं पी सी और इसको अगर मैं ए बोल दूं और ये हमारा बी है, तो पी सी और ए में अपन ट्रायंगल पी सी ए में देखते हैं, ट्रायंगल पी ए सी बोलो तो पी ए सी में अगर मेरे को इस एंगल यानी अल्फा का वैल्यू फाइंड आउट करना है तो ये डिस्टेंस मेरा कितना है टू यूनिट, और ये डिस्टेंस हमारा क्या है, तो ये डिस्टेंस हमारा फोर यूनिट है, हमें यहाँ पे डायरेक्टली दिख रहा है, ठीक है, क्योंकि ये टू कॉमा जीरो है और ये टू कॉमा फोर है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा फोर यूनिट, ठीक है। अब टेन अल्फा का वैल्यू अगर यहाँ पे देखें तो टेन अल्फा हमारा क्या आ जाएगा, टेन अल्फा तो होता है यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, तो टू अपॉन फोर, ठीक है, टेन अल्फा क्या आ जाएगा टू अपॉन फोर, ओके। तो यहाँ से अपन देखें तो ये वैल्यू हमारा क्या आ जाएगा, तो टू, टू से फोर हमारा टू बार में कैंसिल, तो one by two tan alpha का वैल्यू आ गया। तो टेन टू अल्फा अगर अपन देखें तो tan two alpha tan alpha के फॉर्म में अपन क्या लिख सकते हैं, तो two tan alpha divide by one minus tan square alpha, ये ट्रिग्नोमेट्री में हमने पढ़ रखा है फार्मूला। तो यहाँ से टेन टू अल्फा, ठीक है, टेन टू अल्फा को मैं क्या लिख दूंगा, तो टू टाइम्स टेन अल्फा का वैल्यू हमने वन बाई टू निकाला है, तो ये हो गया one by two divide by one minus one by two का होल स्क्वायर यानी कि वन बाई फोर, ठीक है। तो ये टू से तो ये टू हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर में न्यूमरेटर में वन बचा और नीचे हमारा फोर एलसीएम आया, तो फोर माइनस वन यानी कि थ्री, तो ये बेसिकली लिखा हुआ है फोर बाई थ्री यानी कि टेन टू अल्फा, ठीक है, टेन टू अल्फा मेरा फोर बाई थ्री बन गया। तो यहाँ से मैं टू अल्फा क्या लिख दूंगा, तो tan inverse four by three, ठीक है। तो tan inverse four by three हमसे टू अल्फा का ही वैल्यू पूछा गया था, क्योंकि ये अल्फा और ये अल्फा था और angle between pair of tangent, एक टेंजेंट ये है और एक टेंजेंट ये है, तो इन दोनों के बीच का एंगल टू अल्फा था, तो टू अल्फा का वैल्यू हमारा tan inverse four by three आ गया। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? Option number two is correct. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।